ये चीज 1,00,000 की notebook है, जिसमें आप basically चीजे लिख सकते हैं, और ये है एक 100 रुपे की copy, दोनों में आप लिख सकते हैं, बट क्या फरक है वो बताता हूँ, इतर में जो pencil है, वो 10,000 की आती हैं, जो overall writing experience है, paper के जिसा ही लग रहा है, क्योंकि इसके ओपर में matte finish है, even 120Hz है, pen और display की बीच में ज्यादा lag भी नहीं है, और ये है classmate की copy, जिसमें लिखने का experience काफी अच्छा है, even handwriting भी काफी अच्छी आती है, पर iPad में आपको काफी सारे paints मिल जाते हैं, इस तरह से बस normally hand-drawn shapes बना सकते हो, इसमें एक virtual scale भी है, और इन सब चीजों को यूज करके आप इस त तरह की illustrations बना सकते हैं, और आपके सारे notes एक ही iPad में रहते हैं, आपको 10 copy लेके नहीं घूमना पड़ेगा,